Hello India, welcome to Indian AI Production. Machine Learning end-to-end project till deployment. The project is Seoul Bike Sharing Demand Prediction. This is industry grade Machine Learning project part number 15. अभी हम machine learning deployment phase में ही है और लास्ट की वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि किस तरीके से हम standard scaler को डंप करते हैं और उसके बाद लोड करते हैं और यहाँ पर हमारा यूजर कितने हमें आउटपुट देने वाला है उसका इस्तेमाल करके हमें प्रेडिक्शन करना है। तो यहाँ पर हमें यूजर इस फॉर्मेट में आउटपुट देगा और हमारा मॉडल इस फॉर्मेट में डेटा को कंज्यूम करता है, राइट। तो सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि भाई आवर्स तो 29 आवर्स हमारा वही फॉर्मेट में जिस फॉर्मेट में हमने हमारे मॉडल को दिया था। Next temperature, humidity, wind speed, visibility, solar radiation, rainfall, snowfall. But यहाँ पर सीजन है, हमारा मॉडल नंबर के फॉर्मेट में डेटा को कंज्यूम करता है। अब यहाँ पर हमारे यूजर ने विंटर दिया है, राइट। सीजन में हमारे पास टोटल कितनी कैटेगरीज थी तो चलो यार एक बार देख लेते हैं। तो बेसिकली ये हमारा डेटा था, इस फॉर्मेट में डेटा था और डेटा में विंटर, ऑटम हमारे पास मल्टीपल कैटेगरीज थी, उसको हमने कहाँ पर देखा एक बार यहाँ पर नीचे आके देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखें तो हमारे पास सीजन में विंटर, स्प्रिंग, समर, ऑटम था, राइट। उसी के साथ हॉलीडे में हॉलीडे और नो हॉलीडे था, यहाँ पर आप देख सकते हो हॉलीडे एंड नो हॉलीडे। और तीसरा था फंक्शनिंग डे, यस और नो, राइट। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इन दोनों के ऊपर हम पहले फोकस करते हैं। यहाँ पर एक हेडिंग देते हैं, यहाँ पर एक हेडिंग देते हैं हम converting user data, user data into model consumable format, right. यहाँ पर मैंने लिया ये। अब हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज है हॉलीडेज में एंड फंक्शनिंग डेज में। तो हम क्या करेंगे, एक डिक्शनरी क्रिएट करेंगे सबसे पहले। तो यहाँ पर मैं लेता हूँ हॉलीडे अंडरस्कोर डिक लेता हूँ, डिक्शनरी बेसिकली, राइट। और यहाँ पर यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर एक डिक्शनरी लेते हैं और हमें एक वैल्यू मिल सकती है हॉलीडे। यहाँ पर हम लेते हैं हॉलीडे, सबसे पहले डिक्शनरी लेते हैं, यहाँ पर स्टार्ट और एंड करते हैं, यहाँ पर इसको हटा देते हैं। ओके, तो डिक्शनरी हम डिक्शनरी में हम नो हॉलीडे की लेंगे और मान लो हमारे डिक्शनरी में नो हॉलीडे की मिलता है, हमें यूजर से इनपुट मिलता है, तो उस वक्त हम क्या करेंगे, वैल्यू जीरो देंगे। और उसके बाद मान लो हमारे पास यूजर से इनपुट आता है हॉलीडे, राइट, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर देंगे वैल्यू। यहाँ पर आप बोलोगे यार आपने वन वैल्यू लिया और जीरो वैल्यू किस बेसिस पे लिया है, तो यार हमने यहाँ पर डेटा को नंबर्स के फॉर्मेट में कन्वर्ट किया था। हम नीचे आते हैं, यहाँ पर देखो एनकोडिंग था हमारा, किधर गया एनकोडिंग, ओके ये नहीं है। यहाँ पर देखो एनकोडिंग हमने यहाँ पर स्टार्ट किया, सीजन हॉलीडे को छोड़ दो, हॉलीडे देखो नो हॉलीडे, हॉलीडे और फंक्शन डे वैल्यूज है, तो इनका हमने देखो नो हॉलीडे को हमने जीरो लिया था और हॉलीडे को हमने वन लिया था। यही फॉर्मेट हम यहाँ पर लेने वाले हैं, राइट। उसी तरीके से हमारा एक फंक्शनिंग डे था, बट यहाँ पर हमने मैप किया था, ये डेटा फ्रेम में हमारा डेटा था इसलिए हमने मैपिंग का इस्तेमाल किया था। अब हम क्या करें, डायरेक्ट इसको कॉपी करेंगे यहाँ से और यहाँ पर नीचे लेंगे functioning underscore day equals to हमारे यहाँ पर लिस्ट दे देंगे। मान लो मैं नो मिलती है तो हम जीरो लेंगे, यस मिलती है तो वन लेंगे, दैट सिंपल. फंक्शनिंग का स्पेलिंग सही है, सही है। इस तरीके से हमने इन दोनों को सॉल्व किया। नेक्स्ट हमारे पास है डेट। अब इस डेट को भी हमें सॉल्व करना पड़ेगा। जैसे कि हमने यहाँ पर डेट के ऊपर काम किया था, आ, किधर गया यार डेट, डेट को हमने पहले ही सॉल्व किया था। यहाँ पर ऊपर जाते हैं और encoding date get when ID date, date को हमने सबसे ऊपर ही सॉल्व किया था, यहाँ पर आप देख सकते हो। ओके देखो हमने डेट को किस में कन्वर्ट किया था, week days, day, month and year. तो यहाँ पर भी हमें ये काम करना पड़ेगा। तो अभी हम यहाँ पर क्या करेंगे, मॉडल को इंपोर्ट करेंगे, उसका नाम है import date time, right. Date time को इंपोर्ट करेंगे और यहाँ पर हमारे पास यूजर से क्या मिलने वाली है, हमें ये डेट मिलेगी। तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर है date time dot S T R P, S T R P time, right. और यहाँ पर हमें इंपोर्ट नहीं करना है, फ्रॉम लिखना है, from date and time import date and time, right. तो यहाँ से हम क्या करेंगे, date and time dot S P R T और इसको हम दे देंगे डेट। ये डेट देने के बाद हम क्या करेंगे, डेट के हिसाब से, जैसे कि हमारे डेट में क्या ये पहले डे है, तो यहाँ पर हम डबल कोट के अंदर परसेंटेज डी लेंगे, तो हमारा ये क्या करेंगे फंक्शन हमें डे डे निकाल के देगा, राइट। नेक्स्ट हम क्या करते हैं, परसेंटेज हमारे इस डेट में क्या है, सेकंड मंथ है, तो यहाँ पर हम लेंगे परसेंटेज एम और नेक्स्ट हमारा ईयर, तो यहाँ पर हम परसेंटेज कैपिटल ईयर करेंगे। तो ये हमें क्या करेगा, date and date and format में हमें इंफॉर्मेशन दे देगा। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको सबसे पहले एक फंक्शन को ही दे देते हैं ताकि हमें क्या करें, ताकि हमें मल्टीपल टाइम इसको एक्सेस करने में इजी हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लेते हैं df get date time, get date time, यार हम यार लेते हैं string to date time, right. इसको हमें देना पड़ेगा डेट, डेट देते हैं, ब्रैकेट कंप्लीट। और यहाँ पर अभी हम क्या करेंगे, हम प्रिंट करके आपको दिखाई देते हैं यार, प्रिंट या रिटर्न ही कर लेते हैं डायरेक्ट, रिटर्न रिटर्न क्या रिटर्न करेंगे, यहाँ पर डिक्शनरी टपल में हम डी टी डॉट डे करते हैं। चलो इसको छोड़ देते हैं, हम डिक्शनरी देंगे, यहाँ पर लेते हैं डे और यहाँ पर लेते हैं D T dot day. Next हम की लेते हैं मंथ, और यहाँ पर हम लेते हैं D T dot month, next हम लेते हैं ईयर और यहाँ पर लेते हैं D T dot year. Next हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए डे, वीक डे, तो यहाँ पर लेते हैं हम वीक अंडरस्कोर डे और यहाँ पर हमें वीक डे तो इस फॉर्मेट में से हमें मिलेगा नहीं डायरेक्टली, तो हमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा D T dot S T R F time, यहाँ पर हमें देना पड़ेगा परसेंटेज ए। इसका मतलब क्या होता है कि ये हमें डे दे देगा। तो चलो यार इसको अभी हम एक बार कॉल करके देखते हैं इस फंक्शन को। यहाँ पर लेते हैं कैपिटल डेट और इसको यहाँ से हम स्मॉल लेते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं। क्या आ रहा है, error time does not match the, okay ये हमारा डे, ओके हमने यहाँ पर स्लैश नहीं दिया, स्लैश हमें स्प्लिट करना पड़ेगा, स्लैश एम के बाद स्लैश, राइट। एग्जीक्यूट करते तो देखो हमें डे मिला, मंथ मिला, ईयर मिला, वीक डे मिला, सैटरडे, राइट, और आज सैटरडे ही है। तो इस तरह से हमें इंफॉर्मेशन मिली, हॉलीडे डेक्स्ट और फंक्शनिंग डे, फंक्शनिंग डे तो ये ऐसा का ऐसा ही रहेगा, राइट। अब हमें क्या करना है, हमें यूजर इनपुट एक लिस्ट में ले लेना है, तो यू अंडरस्कोर इनपुट लिस्ट करते हैं हम, राइट। तो हमें यूजर से कौन सा कौन सा इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। अब जो भी हमें यहाँ पर लिस्ट लेनी है तो उसका सीक्वेंस कैसा होना चाहिए, जिस सीक्वेंस में हमने मॉडल को डेटा दिया था वही सीक्वेंस में यहाँ पर हमें इंफॉर्मेशन लेनी है। तो यहाँ पर हम जाते हैं, हमारे मॉडल को हमने कौन से फॉर्मेट में डेटा दिया था, यहाँ पर देखो हमने स्प्लिट किया था, तो स्प्लिट करने से पहले हमारा डेटा का इस इसमें फॉर्मेट था। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, बी अबो करते हैं और डी एफ डॉट कॉलम्स को कॉल कर लेते हैं यहाँ पर। तो देखो सबसे पहले हमारा रेंटेड बाइक काउंट था तो उसको तो हमने हटा ही दिया था। नेक्स्ट हमारा आर्स, राइट, तो हम क्या करेंगे आर्स को कॉल करेंगे। तो यहाँ पर हमारा इनपुट लिस्ट रहेगा और इनपुट यूजर, और यहाँ पर हम फीचर्स नेम भी लेते हैं, राइट। तो यहाँ पर हमारे लिस्ट, उसके बाद हमारा फीचर लिस्ट फर्स्ट है आवर्स, और यहाँ पर हमारे पास यूजर से मिलने वाला है आवर्स, तो इसको भी हम यहाँ पर ले लेते हैं, राइट। नेक्स्ट हमारे पास है temperature, humidity, wind speed, visibility, solar radiation, rainfall, snowfall, holiday, functioning day, day, month, year. तो इतनी हम इंफॉर्मेशन को डायरेक्ट यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, टेम्परेचर से लेकर ईयर तक। हमने अब तक स्प्रिंग को कन्वर्ट नहीं किया है, तो यहाँ पर हम लेते हैं कॉमा और यहाँ पर पेस्ट करते हैं। विंड्स को थोड़ा सा यहाँ पर आगे लेते हैं, इस लाइन में आ लाते हैं, ओके, और मंथ को भी हम इस लाइन में लाते हैं। तो हमें टेम्परेचर चाहिए अभी, तो हम क्या करेंगे यहाँ से टेम्परेचर लेंगे, राइट। नेक्स्ट हमारे पास है ह्यूमिडिटी, तो यहाँ पर हमारे पास ह्यूमिडिटी वैल्यू भी है, हमने लिया ह्यूमिडिटी कॉमा। नेक्स्ट हमारे पास विंड स्पीड, तो हमने यहाँ से लिया विंड स्पीड कॉमा। नेक्स्ट हमारे पास है विजिबिलिटी, यहाँ पर हमने लिया विजिबिलिटी, राइट। नेक्स्ट हमारे पास है सोलर रेडिएशन, हमने यहाँ पर लिया सोलर रेडिएशन।
नेक्स्ट हमारे पास है रेनफॉल, तो यहाँ पर हमने लिया रेनफॉल। बेसिकली हमारे वेरिएबल के नेम कैपिटल में नहीं चाहिए, स्मॉल में चाहिए, तो यहाँ पर मैं लेता हूँ hours, temperature, humidity, wind speed, visibility, solar radiation, rainfall, snowfall, season, holiday, function, right? और यहाँ पर hours, temperature, humidity, wind speed, visibility, solar radiation, rainfall, snowfall. Next line में हमें चाहिए स्नोफॉल के बाद फंक्शनिंग डे, तो यहाँ पर हमने लिया फंक्शनिंग डे। स्नोफॉल के बाद हमारे पास है हॉलीडे, तो यार हॉलीडे हमें मिला है, क्या मिला है, नो हॉलीडे, तो हमें वैल्यू चाहिए जीरो एंड वन में। तो हम अब क्या करेंगे, यहाँ पर हॉलीडे डिक्ट है ना, इसको यहाँ पर हम कॉपी करेंगे। उसके बाद यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम इस हॉलीडे को यहाँ पर कॉल करेंगे। तो ये क्या करेंगे, ये हॉलीडे में वैल्यू है नो हॉलीडे, तो इस नो हॉलीडे को यहाँ से एज अ की में से वैल्यू लेंगे तो वैल्यू हमें मिलेंगे जीरो, राइट। तो हमारा फंक्शन अभी न्यूमेरिकल फॉर्मेट में कन्वर्ट हो चुका है। उसी तरीके से हम क्या करेंगे, हमें चाहिए फंक्शनिंग डे, तो हम फंक्शनिंग डे की यहाँ पर डिक्शनरी लेंगे, ये हमारी डिक्शनरी, और उस डिक्शनरी में हम क्या करेंगे, इस फंक्शनिंग डे वेरिएबल को कॉल करेंगे। तो इस फंक्शनिंग डे वेरिएबल में क्या वैल्यू है, की की वैल्यू है, क्या वैल्यू है, यस। तो यहाँ पर की की वैल्यू यस को क्या बिलोंग करती है वैल्यू वन, तो हमें वैल्यू मिलेंगी वन। तो इस तरीके से हमने इनको तो न्यूमेरिकल फॉर्मेट में कन्वर्ट कर चुके हैं। अब हमारे पास है डे, मंथ एंड ईयर। तो इस डे को हमें चाहिए तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो यहाँ पर इंफॉर्मेशन मिली इसको हम एक वेरिएबल को असाइन कर लेते हैं और यहाँ पर हम लेते हैं डेट या S T R to date, right. तो ये हमने यहाँ पर दे दिया, इसको हम कॉल भी कर सकते हैं अभी यहाँ पर आपको शो करने के लिए इस वेरिएबल को यहाँ पर हम कॉल करते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, स्ट्रिंग टू डेट है, तो ये भी हमारे पास डिक्शनरी है, तो इसको हम क्या करेंगे, इसमें लेंगे डे, राइट। तो हमें यहाँ पर डे मिल जाएगा। नेक्स्ट हम इसको कॉपी करते हैं, कॉमा करते हैं या इसको एक नेक्स्ट लाइन में देते हैं, आपको समझने के लिए ईजी होगा। यहाँ पर भी एक थोड़ा सा स्पेस दे देते हैं। डे के बाद हमें चाहिए मंथ, तो यहाँ पर हम लेंगे डे के जगह पर क्या है, मंथ की, ये मंथ की हमें यहाँ पर देनी पड़ेगी, राइट। और नेक्स्ट हमारे पास है ईयर, तो यहाँ पर हम लेते हैं ईयर, इस ईयर की वैल्यू यहाँ पर हम दे देते हैं। अब हमारा क्या बचा है, हमारा बचा है यहाँ पर भाई डे, तो यहाँ पर हम फिर से वापस जाते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो डे किधर आ रहा है, डे यहाँ पर तो हमारे संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे आ रहे हैं, राइट। तो अभी हमें सबसे पहले फोकस करना पड़ेगा ईयर के बाद स्प्रिंग, समर एंड विंटर। देख रहे हो स्प्रिंग, समर एंड विंटर, हमें ये चा, टोटल चार कॉलम चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमें इंफॉर्मेशन मिल रही है सीजन की विंटर में। अब ये थोड़ा चैलेंजिंग टास्क आपको लग रहा होगा, लेकिन यार इतना चैलेंजिंग नहीं है। तो अभी हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हम इस कॉलम को कॉपी कर लेते हैं, समर विंटर एंड स्प्रिंग को यहाँ पर एक नीचे बी करके ले लेते हैं और सबसे पहले इनको कॉल करके देखते हैं यार ये सही तरीके से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। यूज़र इनपुट एरर मिल रहा है, इज़ नॉट डिफाइन. ओके, पहले इसको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। ओके, यहाँ पर भी हमें एरर मिल चुका है, R is not define. Okay, R is not define. अच्छा, तो हमें इनको यहाँ पर ये करना पड़ेगा। तो डेट को भी कैपिटल नहीं करते, स्मॉल ले लेते डी, और यहाँ पर भी थोड़ा चेंज कर लेते हैं। तो सबसे पहले ऊपर वाली लाइन को एग्जीक्यूट करते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट, अब इनको करते हैं और अब यहाँ इनको करते हैं। तो देखो हमारा यूज़र इनपुट लिस्ट आ चुकी है। उसी तरीके से हम फीचर के नाम को भी यहाँ पर कॉल करके देखते हैं कि सही तरीके से हुआ कि नहीं हुआ। तो ये सब कुछ सही है, राइट। अब हमें क्या करना है, हमें इनको एक लिस्ट में देते हैं। तो एक लिस्ट में देते हैं और यहाँ पर लेते हैं हम seasons, seasons equals to, right. अब हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना है मेरे दोस्त। यहाँ पर अभी हम डिक्शनरी का इस्तेमाल करेंगे, सॉरी यहाँ पर अभी हम डेटा फ्रेम का इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे ऊपर ही हम क्या करते हैं, जो भी हमारे फंक्शंस है, जो भी पैकेज है जिसको हम कॉल करते हैं, उनको हम डिफाइन कर लेते हैं। तो यहाँ से हम डेटा टाइम को उठा लेते हैं, एक्स करते हैं, ऊपर जाते हैं, यहाँ पर पेस्ट करते हैं और इसी तरीके से हम इंपोर्ट करते हैं पांडाज एज अ पीडी करके। हमारे पैकेज इंपोर्ट हो चुके हैं। नीचे आते हैं और यहाँ पर अभी हम क्या करेंगे, डेटा फ्रेम क्रिएट करेंगे, डेटा फ्रेम डॉट सॉरी यहाँ पर अभी हम डेटा फ्रेम क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर लेंगे PD dot data frame. Data frame में हमें डेटा चाहिए, तो यहाँ पर हम लेते हैं सीजन डेटा अंडरस्कोर डेटा लेते हैं। तो basically spring summer and winter column में हम बाय डिफॉल्ट वैल्यू जीरो रखेंगे। तो यहाँ पर हम कॉलम लेते हैं जीरो, लिस्ट लेते हैं जीरो जीरो और जीरो, सबके लिए वैल्यू हमने लिया जीरो, राइट। या आप इसको भी हटा के क्या कर सकते हो, आप नमपाई का इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसको हम हटा देते हैं। हार्ड कोडिंग से अच्छा है कि भाई आप सॉफ्ट कोडिंग करो। तो यहाँ पर हम import NumPy as a NP करते हैं, फिर से एग्जीक्यूट करते हैं, नीचे आते हैं और यहाँ पर हम लेते हैं np dot np dot zeros. Zeros हम एक अरे क्रिएट करेंगे। यहाँ पर हमारे अरे का साइज क्या होगा, zero single row and three column. तो थ्री कॉलम मतलब सीजन की लेंथ। तो यहाँ पर हम लेंगे लेंथ ऑफ सीजन, राइट। तो यहाँ पर वन बाय थ्री हमारे पास यहाँ पर एक नमपाई अरे क्रिएट हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर डेटा देना है, तो डेटा हम इसको यहाँ पर देते हैं डेटा फ्रेम को, और यहाँ पर हमें चाहिए कॉलम्स, तो इसको हम लेते हैं कॉलम्स, कॉलम्स इक्वल्स टू ये देते हैं, और यहाँ पर हमारे पास डी एफ अंडरस्कोर सीजन्स करते हैं इक्वल्स टू, और इसको हम कॉल करके देखते हैं कि हमारा डेटा फ्रेम क्रिएट हुआ है कि नहीं हुआ है। तो यहाँ पर देखो हमारा डेटा फ्रेम क्रिएट हो चुका है, लेकिन यार ये फ्लोट में आ चुका है, हमें चाहिए इंटीजर फॉर्मेट में। तो यहाँ पर हम लेंगे नमपाई में d type equals to int लेते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं, देखो अभी हमारे पास इंटीजर में आ चुका है। अब हमें क्या करना है, मान लो यूजर से हमें यूजर से हमें क्या मिल रहा है, सीजन विंटर मिल रहा है, तो विंटर के कॉलम में हमें वैल्यू चाहिए वन, राइट। मान लो यूजर हमें स्प्रिंग देता है तो जीरो, यहाँ पर जीरो के जगह पे वन चाहिए। समर वैल्यू रहता है यूजर की तरफ से, तो हमें इस कॉलम में वन वैल्यू चाहिए। तो ये हमें अभी काम करना है, तो हम क्या करेंगे, क्या करेंगे आप बताओ। तो यहाँ पर हम एक कंडीशन लगा लेंगे कि भाई देख, इफ इफ ये जो हमारा यूजर का सीजन है, यूजर का सीजन कहाँ से मिल रहा है हमें, हमें यहाँ पर मिल रहा है सीजन्स। ओके, सीजन यहाँ पर स्पेलिंग थोड़ी है, ठीक है, यहाँ पर हमने सीजन्स लिया और यहाँ पर हमने सीजन्स कॉल लेते यार, कॉलम्स, राइट, कॉलम्स, क्योंकि वेरिएबल का नाम सेम हो रहा है, सीजन कॉलम्स। और यहाँ पर हम लेते हैं सीजन कॉलम, फिर से एग्जीक्यूट करते हैं यार। ओके, यहाँ पर भी हमें कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा, एग्जीक्यूट करते हैं। इफ़ को चलो हटा देते फिलहाल, चलो ठीक है, फिर से इस कोड को एग्जीक्यूट करते हैं क्योंकि यहाँ पर हमने वेरिएबल का नाम चेंज किया। ओके, तो यहाँ पर अभी हम क्या करेंगे, कंडीशन लगाएंगे if seasons seasons in seasons in seasons column इसमें प्रेजेंट रहता है, तो हम क्या करेंगे, हमारे डेटा फ्रेम में जाएंगे, राइट, और उसके बाद ये हमारा जो सीजन्स रहेगा, मतलब जो भी हमारा कॉलम रहेगा उस कॉलम में हम जाएंगे और उस जगह पर हम वैल्यू लेंगे वन। दैट सिंपल, समझ रहे हो आप। और इसको हम अभी कॉल करते हैं, तो देखो हमारे सीजन में विंटर वैल्यू थी, यहाँ पर एक बार फिर से इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पर आपको जस्ट डेमोन्स्ट्रेशन पर्पज़ के लिए रख देते हैं। तो हमारे यूजर से विंटर वैल्यू मिली है, तो यहाँ पर विंटर विंटर की जगह पे आ चुका है वन। मान लो हम समर लेते हैं तो समर के जगह पर आ जाएगा आ जाएगा वन, और मान लो हम ऑटम लेते हैं तो हर एक जगह पर जीरो आ जाएंगे, राइट। तो अभी हमारा कोड सक्सेसफुल हो चुका है, इसको हम हटा देते हैं, राइट। तो इसको भी हम एक फंक्शन के रूप में कन्वर्ट करना सही रहेगा मेरे हिसाब से, तो मैं इसको एक फंक्शन के हिसाब से ही देता हूँ।
Def seasons season to D F, season to D F मैं इसको दे देता हूँ और यहाँ पर मिलता हूँ सीजन, और इसको कंप्लीट करते हैं और इस फंक्शन को हम कॉल करते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर हम दे देते हैं भाई सीजन, राइट। यहाँ पर सीजन चाहिए, यहाँ पर सीजन चाहिए, एस एग्जीक्यूट करते हैं। Seasons is not define, okay one second, spelling गलत हो चुका है हमारे। यहाँ पर सीजन क्या है, ये है सीजन्स, इसको फिर से कॉल करते हैं यार। वेरिएबल के नाम यहाँ पर गलत नहीं होने चाहिए, नहीं तो आपकी लग जाएंगे। इसको देते इधर और इसको भी सेम नाम से यहाँ पर देते हैं। तो हमें रिटर्न कुछ मिला है, कुछ नहीं मिला है, तो यहाँ पर हम फंक्शन में एक रिटर्न देते हैं, जो हमें डेटा फ्रेम मिलेगा उस डेटा फ्रेम को यहाँ पर हम रिटर्न करके दे देते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं। तो देखो इस तरीके से अभी हमारा काम कर रहा है। जैसे अभी हमने सीजन के लिए काम किया वैसे ही हमें क्या करना है, हमें करना है डेज के लिए। तो सबसे पहले हम डेज को यहाँ पर लेके आते हैं, उसका फॉर्मेट। तो यार हमारा डेज का जो फॉर्मेट है, कॉलम का सीक्वेंस है, ये इस तरीके का है। इसको हम यहाँ से कॉपी करते हैं और यहाँ पर भी हम एक फंक्शन ही ले लेते हैं, डेफ डेज टू डी एफ, और यहाँ पर लेते हैं हम वीक डे, राइट। यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर लेते हैं हम days names equals to list के अंदर डाल देते हैं इनको, ओके। अब हमें क्या करना है, हमें सेम यहाँ पर जैसे हमने ज़ीरो बनाया था, यहाँ पर भी हम ज़ीरो का एक अरे बना लेते हैं। तो लेते हैं हम डेज डेज डेटा लेते हैं यार, डेज नेम डेटा लेते हैं, name underscore data equals to N P dot zeros, और यहाँ पर भी हमें क्या चाहिए, डिक्शनरी अपलो टपल के अंदर one comma length of days, तो हमें इस तरीके का हमें नमपाई एरे मिल जाएगा, राइट। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर भी हमें डी टाइप डेटा टाइप हमारा इंटीजर ही होना चाहिए। इस तरीके से हमारा डेटा आ चुका है। और अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर भी हम एक डेटा फ्रेम क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर लेते हैं हम data frame underscore days equals to P D dot data frame. यहाँ पर हमारे पास डेटा क्या है, ये डेटा है, इसको हम यहाँ पर डेटा दे देते हैं। कॉलम्स इक्वल्स टू हमारे पास है डेज की नेम, इसको हम दे देते हैं, राइट। तो हमें ये डेटा फ्रेम मिल जाएगा। अब हम क्या करेंगे, सेम यहाँ पर बोलेंगे भाई देख days, sorry week days, if week days in days name, है। तो अब क्या करना है आपको भाई, ये जो डेटा फ्रेम है इसको थोड़ा चेंज करना है, किसके हिसाब से, जो यूज़र का इनपुट आएगा उसके हिसाब से। तो यहाँ पर हमने लिया ये इक्वल्स टू लेते हैं वन और रिटर्न करते हैं हम return sorry return days data frame, right. तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा। अब हम फंक्शन का नाम क्या भाई, sorry days data frame, D A Y days data frame, और इसको कॉपी करते हैं, यहाँ पर नीचे आते हैं, पेस्ट करते हैं और इसको हमें क्या चाहिए, इसको चाहिए यार डे नेम। तो डे नेम हमें कहाँ से मिलने वाला है, यहाँ से मिलने वाला, देखो डेज, वीक डेज, तो week days S T R to date और उसमें हमें डालना पड़ेगा वीक डेज। तो यहाँ पर हम लेते हैं S T R week day, right. यहाँ पर हमें मिलेगा वीक डे, इसको हम क्या करेंगे यहाँ पर भेज देंगे, ये हमारे वीक डेज की नेम है, यहाँ से हमें कॉलम मिलेंगे, यहाँ से डेटा फ्रेम क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद ये चेक करेगा कि वीक डे है हमारे लिस्ट में है कि नहीं है, है तो भाई तू क्या कर, वन लगा दे और आजा भाई बाहर। तो देखो सैटरडे, तो यार वीकडे सैटरडे का एक बार पहले चेक कर लेते, कंफर्म कर लेते है कि नहीं। तो तो देखो ये सैटरडे, इसलिए यहाँ पर वन वैल्यू आ चुके। आप मान लो यहाँ पर ट्यूसडे डाल लेते हो, जस्ट यहाँ पर मैं रिप्लेस करता हूँ ट्यूसडे, तो हमारा फंक्शन काम करता है कि नहीं करता, देखो यार ट्यूसडे में काम कर रहा है। अब यहाँ पर कौन सा डे मिसिंग है, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday नहीं है ना, तो चलो यार थर्सडे भी है, फ्राइडे नहीं है, फ्राइडे नहीं है। एग्जीक्यूट करते हैं तो सारी की सारी वैल्यू हमें मिल चुके हैं जीरो। तो भाई हमारा काम सक्सेसफुल हो चुका है। तो इसको यहीं पे एक्स करके इसको हटाते और यहाँ पर डाल देते हैं। तो हमारे पास अभी तीन फंक्शन है जो हमें डेटा फ्रेम देते हैं, नहीं दो ही फंक्शन है जो हमें डेटा फ्रेम देते हैं। यहाँ पर मिला हमारा डेज का डेटा फ्रेम, यहाँ पर हमें मिला सीजन का डेटा फ्रेम, राइट। और फीचर भाई ये यहाँ पर है। अब हमें इनको भी डेटा फ्रेम में कन्वर्ट करना चाहिए, राइट। तो सबसे पहले यहाँ पर आते हैं हम और यहाँ पर हम लेते भाई क्या करते हैं, डेटा फ्रेम इसको इक्वल्स टू, चलो data frame users input, right, equals to P D dot data frame. इनको हमें कौन सा डेटा देना है, यूजर इनपुट लिस्ट ये दे देते हम। और हमारे पास कॉलम्स इक्वल्स टू ये कॉलम्स नेम है, इनको हम दे देते हैं। वन सेकंड, ओके सॉरी यार, इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पर पेस्ट करते हैं और हमारे इस डेटा फ्रेम को हम कॉल करते हैं। ओके भाई ज़बरदस्त एरर आ चुका है, द पास शेप is तेरह वन और यहाँ पर तेरह तेरह, कोई बात नहीं। तो यार हमें क्या करना पड़ेगा, जो डेटा मिला है यहाँ से उसको हमें एक लिस्ट में देना पड़ेगा। एग्जीक्यूट करते हैं तो चलो यार अब सही तरीके से हमारे पास डेटा फ्रेम यूज़र इनपुट का भी हमने डेटा फ्रेम कन्वर्ट कर लिया है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और यहाँ पर हमारा फीचर ये, चलो इसको हटा देते, इसकी ज़रूरत नहीं है, एक्स कर लेते हैं। फीचर्स नेम की हमें ज़रूरत नहीं है, सीज़न ये आ चुका, ये आ चुका, ये आ चुका है, राइट। इसको भी हम एक्स कर लेते हैं। क्या इनको भी हम एक फंक्शन में डाल दें? वैसे हमें ज़रूरत तो नहीं है तो इनको भी हम हटा ही देते या रहने देते हैं। ओके तो देखो यार हमें हमारे पास टोटल थ्री डेटा फ्रेम आ चुके हैं और हमें चाहिए इस फॉर्मेट में, इस सीक्वेंस में कॉलम चाहिए। रेंटेड बाइक को हम छोड़ देंगे ना, तो हमारे पास इतने सीक्वेंस में कॉलम्स चाहिए, ध्यान रखना है। तो ये मंडे सैटरडे तो हमारे पास है, स्प्रिंग विंटर ये हमारे पास दूसरे डेटा फ्रेम में है, और ये रेंटेड बाइक को हम यहाँ से हटा देते हैं तो ये हमारे तीसरे डेटा फ्रेम में अवेलेबल है। कहाँ तक? फंक्शनिंग डेज ईयर तक। तो अभी हमें क्या करना है, इन तीनों डेटा फ्रेम को कंबाइन करना है, राइट, कॉन्कैटिनेट करना है। तो हम यहाँ पर लेते बिलो और data frame PD dot concat करते हैं। फर्स्ट हमें चाहिए इनपुट डेटा फ्रेम, तो इस डेटा फ्रेम को हम कॉपी करते हैं, राइट, यहाँ पर देते हैं भाई लिस्ट के फॉर्मेट में। दूसरा डेटा फ्रेम हमारा है सीजन डेटा फ्रेम, इसको हमने असाइन किया क्या? अब तक असाइन नहीं किया तो सीजन टू डेटा फ्रेम है, तो इसको हम लेते हैं यार season underscore D F equals to, देखने के लिए हम यहाँ पर इसको कॉल भी कर लेते हैं, राइट, या डेटा फ्रेम सीजन करते हैं, right, D F underscore seasons equals to equals to यहाँ पर नहीं ऊपर देना है, तो यहाँ पर हम इसका नाम चेंज कर लेते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं, सेम थिंग है। यहाँ पर भी हमें डेटा फ्रेम अंडरस्कोर डेज करना पड़ेगा और इसको भी हम यहाँ पर एक बार कॉल करके देख लेते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं। तो देखो इस डेटा फ्रेम को सबसे पहले हम यहाँ पर कॉन्कैटिनेट करते हैं, नेक्स्ट डेटा फ्रेम को यहाँ पर हम कॉन्कैटिनेट करते हैं, और भाई एक्सिस इक्वल्स टू हम वन लेते हैं, एक्सिस वन क्यों? क्योंकि हमें जो भी तीन डेटा फ्रेम है इनको वर्ड हॉरिजॉन्टली चिपकाना है, राइट। तो इसको अब मैं एक बार कॉल करके दिखाता हूँ। देखो हमारे पास टोटल 22 कॉलम आ चुके हैं। बल्ले बल्ले यार भाई हो चुका है अभी हमारा काम, अब क्या बाकी है, जो चाहिए था वो फॉर्मेट आ चुका है, right. Hours, temperature, humidity, wind speed, visibility. देखो यहाँ से अब चेक कर लो एक बार। सोलर है भाई, नीचे सोलर है, रेनफॉल है, स्नोफॉल है, हॉलीडे है, फंक्शनिंग डे है, राइट। डे मंथ आने के बाद यहाँ पर ईयर आता है, दो दो लुप्त हो चुके दिख नहीं रहे। स्प्रिंग है, समर है, विंटर है, मंडे है, सैटरडे है, संडे है, थर्सडे है, ट्यूसडे और वेनसडे। और भाई पसीने निकल गए मेरे यार, राइट। तो अब ये यूजर डेटा इनपुट आ चुका है, तो यहाँ पर हम लिखते हैं data frame underscore for underscore pred करते हैं। तो इसको भी एक बार यहाँ से कॉल कर लेते हैं हम यहाँ पे। तो भाई हमारा डेटा फ्रेम है। अब इसको हमें क्या करना पड़ेगा भाई, इसको तभी हमें स्केल करना पड़ेगा ना। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, एस सी डॉट ट्रांसफॉर्म, और किसको ट्रांसफॉर्म करना है, इनको ट्रांसफॉर्म करना है भाई स्केल फॉर्मेट में। एक बार इसको एग्जीक्यूट करके आपको दिखा देते हैं। देखो आ चुका है हमारा डेटा डेटा इस फॉर्मेट में, और हमने हमारे मॉडल को भी इसी फॉर्मेट में डेटा दिया था। दिया था कि नहीं दिया था, देखो एक बार, दिया था ना। तो भाई ये डेटा आ चुका अभी हमारे इस फॉर्मेट में। अब इस डेटा को हमारे मॉडल को हम दे सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक लेते हैं यार S C data for pred, right, scale data for pred हम यहाँ पर लेते हैं। इसको एक बार कॉल करके आपको दिखा भी देते हैं, राइट। अब यहाँ पर होगा, यहाँ पर होगा भाई हमारा प्रेडिक्शन। deployment फेज में अब हमारा होगा प्रेडिक्शन। तो यहाँ पर हम लेते हैं कॉलम नहीं, हेडिंग लेते हैं prediction, prediction in deployment, right, prediction in deployment, dep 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 deployment. चलो यार ठीक है, स्पेलिंग वेलिंग आप देख लेना एक बार। अब भाई हमारे मॉडल को कॉल करना पड़ेगा। तो मॉडल हमारा ऑलरेडी यहाँ पर लोड हो चुका है, देख रहे हो। इस मॉडल को हम यहाँ पर लेते हैं, राइट, इस मॉडल को हमने ले लिया। उसके बाद लेते प्रेडिक्ट, ओके। प्रेडिक्ट करने के बाद हमें क्या करना है यार, हमें इस डेटा को दे देना है भाई हमारे मॉडल को। तो चलो यार इसको एग्जीक्यूट करते हैं और देखो भाई एक बटन दबाने के बाद हमने टोटल 14 वीडियोस बनाए, अभी ये 15 वीडियोस है। हो सकता है ये सीरीज का लास्ट वीडियो हो सकता है। और इसमें अब हम क्या कर रहे हैं, जितनी मेहनत की थी उस मेहनत का फल आज के इस वीडियो में हमें प्रॉपर तरीके से दिखेगा। देखो कंपनी क्या करेंगी, कंपनी बोलेंगी भाई देख, जो भी कंपनी होगी ना बाइक शेयरिंग डिमांड, जो भी बाइक रेंटेड पे देती है, वो कंपनी क्या करेंगी, ये डेटा देंगी मॉडल को, और मॉडल को बोलेंगी भाई देख ये डेटा मैं दे रहा हूँ, और 2010 तारीख को छठवें महीने में 2023 में 9 बजे इस पर्टिकुलर फीचर के साथ भाई हमें कितनी, हमारे कंपनी के बाइक की कितनी डिमांड होने वाली ये मुझे बता दे। तो जब हमारा मॉडल बता देंगे उसके हिसाब से जो कंपनी है, बाइक वाली कंपनी है, उसके हिसाब से वो अपने बाइक को अरेंज कर पाएंगे।
राइट। तो यही हमारा मेन प्रॉब्लम था। तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए भाई हमने टोटल चौदह वीडियो बनाए और ये पंद्रह वीडियो है। और अभी एक बटन से, एक बटन से हमें पता चलेगा कि हाँ भाई हमारा मॉडल आपको फ्यूचर दे सकता है कि हाँ भाई आपको अगले दिन इतने बजे कितने बाइक की डिमांड होने वाली है। तो भाई यार चलो इस बटन को दबा देते यार। और मजाक नहीं कर रहा दोस्त, बहुत मेहनत की यहाँ तक आने के लिए, बहुत वीडियो बनाना पड़ा, घंटों मुझे बैठना पड़ा, पसीना छूट रहा, मजाक नहीं कर रहा हूँ, पंखा बंद करके वीडियो रिकॉर्डिंग करना पड़ता है। और आज टेम्परेचर भाई फोर्टी के आसपास है। तो चलो यार इस बटन को दबाते और क्या होगा चलो देखते हैं। तो मेरे दोस्त यहाँ पर हमारे मॉडल ने प्रेडिक्ट कर लिया है कि भाई रेंटेड बाइक काउंट कितना होने वाला है। और आपको इसको थोड़ा प्रॉपर तरीके में चाहिए ना, तो चलो यार मैं प्रिंट कर लेता हूँ, प्रिंट, और यहाँ पर आ, चलो यार एक सही तरीके से आपको दिखाता हूँ। रेंटेड बाइक डिमांड ऑन, यहाँ पर मैं डेट लेता हूँ, हमारे पास डेट भी है यार, यूजर ने डेट दिया था, on date, on date, sorry on date, यहाँ पर ऑन डेट मिलेगी। एंड टाइम लेते यार, टाइम में हमारे पास टाइम है ना, टाइम हाँ हमने दिया था, टाइम दिया था, आवर्स दिया था ना, तो यहाँ पर आर, आर से दिया था ना, आवर्स था। उसके बाद हमें यहाँ पर मॉडल का प्रेडिक्शन, इसको एक्स कर देंगे। The rented bike demand on date and time is, is, और भाई यहाँ पर लेते हैं हम मॉडल का आउटपुट। तो भाई ये है हमारा प्रेडिक्शन प्रॉपर तरीके से, rented bike demand on date and time इतने बजे इज, ये हमारा आउटपुट। चलो इसको एग्जीक्यूट करते हैं। एग्जीक्यूट करने से पहले हमें वैल्यू यहाँ पर ऐसे ही मिलने वाली, तो हमें चाहिए राउंड में इंटीजर वैल्यू चाहिए, तो हम यहाँ पर इसको एक फंक्शन को दे देंगे, एक्स करते हैं इसको और लेते राउंड, इसको हम दे देते। तो चलो मेरे दोस्त, जिस फॉर्मेट में हमें आउटपुट चाहिए था वो फॉर्मेट का आउटपुट अभी इस एक क्लिक से होने वाला है। तो चलो दोस्तों शिफ्ट और एंटर बटन को जस्ट अभी प्रेस करेंगे और जिस जो हमारा बिजनेस प्रॉब्लम था वो अभी बिजनेस प्रॉब्लम था इस एक बटन के दबाने से एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो चलो यार, ओ <laughs> एरर मिल चुका है यार, numpy doesn't define round method, okay. तो यार इस एरर को सॉल्व करना पड़ेगा। तो हमें एरर को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें वैल्यू लिस्ट में कन्वर्ट करनी पड़ेगी। तो हमारा प्रेडिक्शन यहाँ पर लेते हैं डॉट टू लिस्ट, क्योंकि ये नमपाई अरे है, और उसके बाद हम लिस्ट में से जीरो इंडेक्स की वैल्यू लेंगे और उसको हम राउंड कर, राउंड में कन्वर्ट करेंगे। तो कोई बात नहीं यार, एक बार एरर आया तो हमने फिर से इसको सॉल्व करते और फिर से शिफ्ट और एंटर बटन को प्रेस करते। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे दोस्त, जो हमारी डिमांड थी वो डिमांड यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुकी है। Rented bike demand on date 10 तारीख को छठवें महीने 2023 में एंड टाइम 9 बजे चार सौ चौवालीस, फोर हंड्रेड फोर्टी फोर bike की डिमांड होने वाली है। तो यार अब एक इंटरेस्टिंग काम करते हैं, हम देखते हैं कि भाई हमें 4 बजे कितनी डिमांड होने वाली है 2023 के 11वें दिन छठवां महीना। तो यहाँ पर हम ऊपर आते हैं, यहाँ पर हम लेते भाई पाँच बजे लेते हैं, ग्यारहवा ग्यारह तारीख, और टेम्परेचर तो भाई यहाँ पर रहेगा बीस पकड़ लेते हैं, ह्यूमिडिटी तो बहुत आ, चलो ह्यूमिडिटी सिक्सटी कर लेते हैं, विंड स्पीड चलो अस्सी कर लेते हैं, और विजिबिलिटी तो भाई यहाँ पर हम दस कर लेते हैं, सोलर रेडिएशन तो है नहीं, रेनफॉल अच्छा खासा है हम वन पॉइंट ज़ीरो कर लेते हैं, स्नोफॉल नहीं है, रेन आ रही तो स्नोफॉल नहीं रहेगा। और यहाँ पर हम लेते हैं विंटर रेनी सीजन, हमारे पास कितने सीजन थे, हॉलीडे फंक्शन थे भाई यहाँ पर rainy season, season season season, summer winter और स्प्रिंग था, तो स्प्रिंग को हम लेते हैं यहाँ पर। और भाई कल हॉलीडे है यार ग्यारह तारीख, मतलब संडे है बेसिकली, तो यहाँ पर नो हॉलीडे, हम हॉलीडे कर लेते हैं, और फंक्शन डे तो नो है, राइट। तो ये भाई फिलहाल अभी हमारे हिसाब से सही जानकारी है। अब इसके हिसाब से हमारे मॉडल ने क्या प्रेडिक्ट करना चाहिए यार कमेंट बॉक्स में बताओ क्या प्रेडिक्ट करना चाहिए। तो चलो यार इस पूरे कोड को आपको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा भाई, पहले इसको एग्जीक्यूट करेंगे क्योंकि यूजर ने हमें इनपुट दिया है। अब इस डेटा को हमें यहाँ पर क्या लिखा भाई, converting data into model consumable format, और इसको एग्जीक्यूट करते हैं तो हमारे मॉडल ने इसको कन्वर्ट किया, उसके बाद यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, और भाई किधर गया हमारा कर्सर, ये डेटा आ चुका है और ये स्केल हुआ डेटा। और अभी हमारा मॉडल नेक्स्ट क्या प्रेडिक्ट करेगा, चलो शिफ्ट प्लस एंटर बटन को प्रेस करते तो देखो हमारे मॉडल ने माइनस फोर्टी थ्री दिए। वैसे हमारे मॉडल ने माइनस वैल्यू नहीं देनी चाहिए थी, नहीं देनी चाहिए इतना, तो कोई बात नहीं यार। इसका मतलब होने वाला है कि भाई उस टाइम पे डिमांड नहीं रहने वाले। वैसे हमने डेटा में देखा था, आप पिछले वीडियो देखोगे ना तो हमें पता है कि भाई चार और पाँच बजे गाड़ी की डिमांड बहुत कम रहती है, राइट। आपको एक बार इस डेटा को हम ऊपर स्क्रॉल करके आपको दिखाई देते भाई, आ, यहाँ पर देखो आर देख रहे हो, चार पाँच बजे जो डिमांड है बहुत कम रहती है। और भाई यहाँ पर हमने तो ऐसे फीचर देते हैं ताकि उसके हिसाब से आपको पता चलेगा कि लोगों की डिमांड नहीं रहती। देखो टेम्परेचर भी ठीक है, विंड स्पीड बहुत ज़्यादा है, उसके बाद भाई विजिबिलिटी बहुत कम है, तो जितनी विजिबिलिटी कम रहती थी तो वहाँ पर बाइक की डिमांड बहुत कम रहती थी। उसके बाद सोलर रेडिएशन ठीक है, रेनफॉल भाई अच्छा खासा है, राइट, और हॉलीडे को लोग ज़्यादा जाते नहीं थे और फंक्शन डे नहीं है तो लोग ज़्यादा नहीं जाते थे, तो उसकी वजह से हमारे मॉडल ने माइनस फोर्टी थ्री वैल्यू दी है। इसका मतलब भाई ज़ीरो ही है। अब इस प्रॉब्लम को भी हम सॉल्व कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं कि भाई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा, बिल्कुल होगा, बट हमारा मॉडल भाई अभी प्रेडिक्शन दे रहा है। चलो यार मैं विजिबिलिटी रेनफॉल को मैं यहाँ पर कर लेता हूँ ज़ीरो, राइट, और विजिबिलिटी को मैं कर लेता हूँ पचास, मतलब अभी दिख रहा है बारिश भी नहीं है। और फिर से इसको एग्जीक्यूट करते तो हमारा मॉडल सही तरीके से हमें आउटपुट देगा। तो देखो मॉडल सही काम कर रहा है मेरे दोस्त, मॉडल बोल रहा है कि भाई विजिबिलिटी अच्छी खासी, बारिश नहीं है तो दस लोग बाइक की डिमांड करेंगे उस टाइम पे पाँच बजे। तो यहाँ पर हमारा मॉडल सही तरीके से हमें प्रेडिक्शन दे रहा है, राइट। तो हम क्या करेंगे अभी, अब इस मॉडल को हम डिप्लॉय कर सकते हैं। बेसिकली हमने डिप्लॉय किया है मेरे दोस्त, तो अभी इसको हम डिप्लॉय कर सकते हैं पीवाई फाइल में। हमारा जो एक्सपेरिमेंट था वो सक्सेसफुल हो चुका है और अभी हम इसको पीवाई फाइल में इंटीग्रेट कर लेंगे। तो आपको क्या करना है, सारी चीज़ों को कॉपी पेस्ट करना है और जिसको मैंने प्रिंट किया ना वो प्रिंट चीज़ को हटा देना है, बाकी कुछ आपको करना नहीं है। तो यार इसको भी हम करेंगे आने वाले नेक्स्ट वीडियो में, आपको पीवाई फाइल में मैं कन्वर्ट करके दूंगा ताकि वो पीवाई फाइल आप किसी डेवलप deployment वाले बंदे को दे देगा तो वो इजीली उसको क्या करेगा, जो यूजर को डेटा चाहिए वो डेटा वो दे देगा और हमारा मॉडल एट द एंड में हमें ये वैल्यू प्रेडिक्ट करके दे देगा। दैट सिंपल, बहुत सिंपल है, कुछ नहीं है। अब इसको हमें जस्ट पेस्ट करना है पीवाई फाइल में, ऐसा कुछ ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है। हाँ, हमें उप्स का कॉन्सेप्ट लगा के क्लास बनाना है तो हम उसके लिए थोड़ा आपको उप्स का कॉन्सेप्ट आना चाहिए, ज़्यादा उतना भारी नहीं है। और उसी के साथ हमें फंक्शन का इस्तेमाल करना है सिर्फ और सिर्फ, तो उसका भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम मोस्टली उप्स का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि वो बेस्ट रहता है। डेवऑप्स वाले बंदे बेसिकली उप्स का कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करके ही प्रोजेक्ट को डिजाइन करते हैं। तो भाई उसको जो फॉर्मेट में चाहिए कोड हम उस फॉर्मेट में उसको दे देंगे, राइट। तो दोस्तों मुझे बहुत खुशी हो रही है और बहुत अच्छा लग रहा है कि भाई हमने टोटल ये पंद्रहवा वीडियो यार, पंद्रह वीडियो के बाद हमें अच्छा खासा आउटपुट मिल रहा है। एक बार मेरा मन नहीं करता तो यार चलो <laughs> एक बार हम क्या करते दिन का प्रेडिक्शन लेते। वैसे हमने दिन का लिया था क्या? नहीं, शाम का ही ले रहे। तो हम ऊपर आते हैं, अच्छा खासा प्रेडिक्शन करते हैं भाई। ग्यारह बजे, ग्यारह तारीख को हम लेते यार दो बजे, दिन के दो बजे, तो दो बज बजना मतलब कितना होता है, बारह तेरह चौदह, चौदह बजेंगे हमारे। यहाँ पर हमने लिया है चौदह। भाई टेम्परेचर चौदह बजे बहुत अच्छा खासा रहता है, तो हम लेते हैं थर्टी फाइव है। सिविल सिटी है, इंडिया नहीं है, इंडिया का भी समर चल रहा है, मेरे पसीने निकल रहा है, राइट। तो उसको छोड़ दो भाई। आ, साउथ कोरिया, साउथ कोरिया का आता ही है, तो साउथ कोरिया में ठंडी रहती है, हाँ ठंडी रहती है मेरे हिसाब से। चलो टेम्परेचर देख ही लेते हैं यार।
टेम टेम्परेचर ऑफ साउथ कोरिया का स्पेलिंग क्या होता है भाई, कोरिया। चलो यार जो भी स्पेलिंग गलत, ओके कोरिया। तो अभी भाई 19 है और आ, कितने बजे, दोपहर के दो बजे कितना टेम्परेचर था, चौबीस और पच्चीस के आसपास टेम्परेचर रहता है। तो यार चलो हम यहाँ पर लेते हैं एकदम एग्जैक्ट टेम्परेचर पच्चीस लेते हैं। ह्यूमिडिटी कितनी होगी, आ, बहुत ही कम होंगी यार ह्यूमिडिटी। तो चलो यार ह्यूमिडिटी यहाँ पर मिलेगी क्या हमें, आ, भाई humidity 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 perception wind wind speed हमें मिल रही है। देखो ह्यूमिडिटी भाई नाइन्टी वन परसेंट है, राइट। तो ह्यूमिडिटी हम यहाँ पर लेते हैं नाइन्टी वन परसेंट। विंड स्पीड क्या है, दो बजे के आसपास विंड स्पीड दो चार एक, हाँ चार बजे ए एम है भाई, ये पी एम किधर है देखो। तो यहाँ पर भाई विंड स्पीड कितनी होंगी, किलोमीटर फाइव किलोमीटर पर आवर है। तो ये हमारे विंड स्पीड कि, किस में थी हमको पता नहीं है। तो चलो यार एक बार यहाँ पर देख ही लेते हैं यार, हमारी विंड स्पीड थी किधर गया भाई, wind speed metre per second था यार। और भाई हमें तो इतना मैथमेटिकल कैलकुलेशन करते बैठेंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। विंड स्पीड चलो मेरे अंदाज से मैं कम ही लेता हूँ, चलो पचास से ले लेता हूँ यार। विजिबिलिटी अच्छी खासी होंगी तो मैं यहाँ पर लेता हूँ सेवेंटी परसेंट। सोलर रेडिएशन तो अच्छा खासा ही होगा ना सोलर रेडिएशन, तो मैं लेता हूँ वन। अब मुझे सोलर रेडिएशन की मैक्सिमम वैल्यू पता नहीं यार, पता है नहीं तो क्या यहाँ से हम पता कर सकते हैं। ओ solar solar radiation maximum value कितनी है भाई, ये मैक्स वैल्यू थ्री। तो यहाँ पर हम सोलर रेडिएशन की वैल्यू लेते भाई और थ्री लेते। उसके बाद रेनफॉल यहाँ पर ज़ीरो कर लेते फिलहाल, स्नोफॉल ज़ीरो कर लेते। और स्प्रिंग हॉलीडे, कल हॉलीडे है, चलो इसको एग्जीक्यूट करते और देखते भाई हमारा मॉडल क्या प्रेडिक्शन देता है। तो भाई मेरा मॉडल बोल रहा है कि भाई कल फोर्टी फाइव, ओनली फोर्टी फाइव लोग ही जाएंगे। तो चलो यार, क्योंकि नाइन्टी वन परसेंट भाई परसेप्शन है और देखा जाए तो देखो कल बारिश होने वाली है भाई, हमने यहाँ पर <laughs> रेनफॉल डाला नहीं है, तभी भी मॉडल देखो सही तरीके से प्रेडिक्शन कर रहा है कि नहीं कर रहा। हम मान लो यहाँ पर रेनफॉल डालते हैं, रेनफॉल की मैक्सिमम वैल्यू किधर है, यहाँ पर पैंतीस है, हम डाल लेते भाई रेनफॉल की वैल्यू यहाँ पर तीस कर लेते हैं, तो भाई ह्यूमिडिटी भी बढ़ेंगी, ऑब्वियसली ह्यूमिडिटी बढ़ी है ना। एग्जीक्यूट करते हैं हमारा मॉडल, तो भाई देखो हमारा मॉडल वाओ थोड़ा कुछ तो भाई आ, चलो ठीक है यार, पूरे फीचर हमने सही तरीके से नहीं दीजिए <laughs> हम समझ लेते। तो चलो हमारा मॉडल वैसे तो हमने आर स्क्वायर देखा था, हमारा आर स्क्वायर अच्छा था, तो अभी हम हमारे मन से कुछ कैसे भी फीचर देंगे थोड़ी ना मॉडल सही तरीके से देगा, काम करेगा, राइट। तो यार एट the end में ये बताना चाहूँगा कि भाई हमारा मॉडल सही तरीके से काम करता है क्योंकि हमने आर स्कोर दिया था, टेस्ट डेटा हमने दिया था जो हमारे मॉडल ने ट्रेनिंग के वक्त इस्तेमाल नहीं किया था। ओके तो भाई ये वीडियो बहुत लंबा हो चुका है, मुझे पता है बहुत लंबा हो चुका हो चुका है।
बट यार सीखने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो था, क्योंकि यार deployment का पार्ट यूट्यूब में ऐसा deployment कोई नहीं बताता मेरे दोस्त, डायरेक्ट कॉपी पेस्ट कोड रहता है मोस्टली, राइट। और उसके बाद वही एक्सप्लेन आपको किया जाता है, क्योंकि दिमाग लगा के आपको वीडियो बनाने के लिए बहुत टाइम लगता है और उतना टाइम किसी के पास नहीं था वीडियो बनाने के लिए। बट यार ये जो काम आपको मैंने दिखाया है ये बेसिकली कंपनी में ऐसे ही करती है यार। मैं खुद सीनियर डेटा साइंटिस्ट हूँ यार, तो यार उसके हिसाब से मैं अपना जो भी एक्सपीरियंस है वो एक्सपीरियंस यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। हालांकि यार मैं भी यहाँ पर उतना टाइम नहीं दे पा रहा, जो मेरे को तुरंत दिमाग में आता है वही मैं कोडिंग कर रहा हूँ, क्योंकि इतना टाइम दूंगा तो यार ये जो प्रोजेक्ट है उसके लिए बहुत दिन लगते हैं। तो जो सडनली मेरे दिमाग में जो कोड आता है मैं वो डायरेक्ट यहाँ पर लिख रहा हूँ। ऐसा नहीं कि भाई मैं सोच रहा हूँ उसके बाद ऑप्टिमाइज कर रहा हूँ कोड को, उतना नहीं कर पा रहा क्योंकि लिमिटेड टाइम है। बट जो है वो मेरा एक्सपीरियंस है, यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। तो यार ये वीडियो इस सीरीज का लास्ट वीडियो नहीं है, आप कंसिडर करो लास्ट वीडियो नहीं है, ये सेकंड लास्ट होगा। उसके बाद आपको वेबसाइट के लिए डिप्लॉय करना है, वेबसाइट में डिप्लॉय करना है, एंड्रॉइड एप्लीकेशन में डिप्लॉय करना है, तो आने वाले नेक्स्ट वीडियो में इसके ऊपर डिस्कशन करने वाला हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो हमारा होने वाला है जिसमें हम ये सारा का सारा कोड पीवाई फाइल में कन्वर्ट करेंगे और ये फाइल आप डेवऑप्स वाले बंदे को दे सकते हो ताकि वो बंदा उस फाइल को लेके deployment कर पाए। तो चलो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। और भाई एक रिक्वेस्ट है, आपने टोटल ये फिफ्टीन वीडियो है, आपने ये फिफ्टीन वीडियो देखे होंगे ना, तो कमेंट में बताओ हाँ यार मैंने वन से लेकर फिफ्टीन वीडियो देखे हैं, आपको अच्छे लगे होंगे तो आप मुझे अच्छा फीडबैक दो कमेंट में, आपको बुरा लगा होगा तो बुरा कमेंट फीडबैक में दे दो, और उसी के साथ आपको अच्छा लगा है तो लाइक करो, आपको बुरा लगा है तो डिसलाइक करो, और कमेंट बॉक्स में बताओ कि भाई मुझे इस वजह से ये आपकी जो सीरीज है मुझे बहुत अच्छी लगी नहीं, बहुत खराब लगी, इसलिए मैंने डिसलाइक भी किया। तो आप डिसलाइक करते हो तो भाई मैं आपको गाली नहीं दूंगा, मैं आपको तो बहुत धन्यवाद बोलना चाहूँगा क्योंकि आपने अपना टाइम देके मुझे फीडबैक दिए, और जिसने लाइक किया भाई उसने भी अपना टाइम दिया तो उसको भी मैं धन्यवाद करता हूँ। तो चलो दोस्त इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सीखते सिखाते कुछ इंप्लीमेंट करते रहो। धन्यवाद।